Yes, so hello everyone, Hitesh here. Today we're gonna talk about the movie called 300, The Rise of an Empire. ये मूवी 300 का सीक्वल है और सच कहूं तो उससे CGI, VFX और ग्राफिक्स में कई बड़े लेवल पर है। और अगर आपने इसका फर्स्ट पार्ट नहीं देखा तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, वहां से भी जाकर उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं जो कि मैंने काफी अमेजिंगली एक्सप्लेन किया है। और अब जब इतनी ही तारीफ हो चुकी है, so now without wasting time चलिए आते हैं इस कहानी की मेन स्टोरी लाइन की तरफ, जिसकी शुरुआत वहीं से होती है जहां पर इसका फर्स्ट पार्ट खत्म हुआ था, यानी कि जर्क्सीज के पर्शियन और साथ ही लियोनाइडस के स्पार्टन्स के बीच में जो जंग हुई थी, जिसके अंदर 300 जंगी योद्धा शहीद हुए थे। वहीं उनकी लाशों पर हम जर्क्सीज को अपने घोड़े पर बैठकर आता देखते हैं, जो कि आते ही सबसे पहले लियोनाइडस की गर्दन कलम कर देता है और अब तैयार होता है पूरे स्पार्टा को चकनाचूर कर देने के लिए। मगर वहीं उनका जवाब देने के लिए लियोनाइडस की बीवी गॉर्गो भी तैयार थी। और अब यहाँ से कहानी उसकी नरेटिंग वॉइस में 10 साल पीछे जाती है। गॉर्गो का बताना था कि आखिर जर्क्सीज, असली जर्क्सीज यानी कि पर्शियंस का राजा, मेहरबान देवता बना कैसे। आज से 10 सालों पहले एथीनियंस और साथ ही पर्शियंस के बीच में एक घमासान युद्ध हुआ, जहां पर एथीनियंस को लीड कर रहा था थेमिस्टोक्लीस, वहीं पर पर्शियंस को लीड कर रहा था डारियस। थेमिस्टोक्लीस की आर्मी ने उनके ऊपर ऐसा हमला किया कि ना तो उन्हें अपने हथियार निकालने तक का टाइम मिला और ना ही अपनी टीम को बचाने तक का। बहुत ही चालाकी और फुर्ती के साथ में थेमिस्टोक्लीस ने डारियस की पूरी फौज को नेस्त नाबूद कर दिया। वहीं पर उसकी नजर दूर खड़े डारियस पर जाती है और वो इस मौके को गंवाना नहीं चाहता था, इसलिए वो अपने पास ही पड़े धनुष और तीर को उठाकर उसके ऊपर एक वार करता है और वो तीर जाकर सीधा डारियस के सीने में घुसता है। मगर ये उसकी सबसे बड़ी गलती थी, क्योंकि डारियस के पीछे उसका बेटा खड़ा था जर्क्सीज, और आज भी थेमिस्टोक्लीस सोचता था कि काश मैंने वो तीर डारियस को ना मारकर सीधा जर्क्सीज के सीने में उतार दिया होता। जिसके बाद में समय आगे बढ़ता है और हम पर्शियन राज को देख पाते हैं। यहाँ पर डारियस घायल पड़ा होता है और वहीं पर उससे मिलने के लिए उसकी सबसे काबिल योद्धा जिसका नाम होता है एटमीशिया मिलने के लिए आती है और वो जर्क्सीज को वहां पर रोता पाती है। तो कहती है कि अगर तुम्हें अपनी पिता के मौत का बदला लेना है तो तुम्हें एक देवता के रूप में पुनर्जन्म लेना पड़ेगा। मगर जर्क्सीज तो एक छोटा लड़का था, वो इस वक्त जंग के लिए तैयार नहीं था। सात दिनों तक काफी रोने के बाद में जब आर्टमीशिया उसके पास आती है और कहती है कि अब वक्त हो चला है इंतकाम लेने का और अब तुम करोगे एथेंस और यूनान को पूरी तरीके से खत्म। जिसके बाद तो आर्टमीशिया अपने पूरे राज्य के अंदर दूर दूर से जादूगर फकीरों और तांत्रिकों को बुलाकर नई नई योजनाएं बनाती है और भेज देती है जर्क्सीज को सुनसान रेगिस्तान में मीलों दूर, जहां पर कई दिनों तक बिना भूख प्यास पानी के चलता जाता है जर्क्सीज और अंत में जाकर एक ऐसी गुफा में पहुंचता है जहां पर काली शक्तियां और ताकत वाले तांत्रिक बैठे थे, जिनकी भूख इंसानी खाना नहीं बल्कि इंसानी रूह थी। वहां पर जर्क्सीज ने जाकर अपने आप को पूरी तरीके से उनके हवाले कर दिया और फिर उन्हीं के पानी में से निकला एक नया मेहरबान देवता, जिसे ना तो कोई हरा सकता था और ना ही कोई मार सकता था। और अब इस वक्त जर्क्सीज की शरीर के अंदर कोई भी पुराना इंसानी अंग नहीं बचा था, उसमें अब रूहानी ताकतें आ चुकी थी। अब कहीं पर्शियन यूनानियों पर हमला करने से मना न कर दें, इसलिए आर्टमीशिया ने सारे पर्शियंस जो कि वफादार थे जर्क्सीज के, उसके आने से पहले उन सभी को खत्म कर दिया ताकि उनके हमले में कोई रुकावट ना बने। और उसके बाद में उसने जर्क्सीज के दिमाग में यूनानियों के खिलाफ जहर घोल दिया, जिसके बाद तो जर्क्सीज ने अपने लाखों की सेना के सामने यह ऐलान कर दिया कि अब यूनानी उनके पैरों तले कुचल दिए जाएंगे। आर्टमीशिया को खुद यूनानी बिल्कुल पसंद नहीं थे, क्योंकि ये बात आज से 20 साल पुरानी थी, जब वह एक छोटी बच्ची थी जो कि यूनान में ही पैदा हुई थी, मगर वहां के कुछ सैनिकों ने उसके परिवार का बलात्कार किया, हर एक को जान से मार दिया और कई महीनों तक उसका भी शोषण किया। और जब वो पूरी तरीके से खत्म हो गई तो उसे मरने के लिए यूनान की सड़कों पर छोड़ दिया। तभी वहां पर एक फारस के तलवारबाज की नजर उस पर पड़ गई, जिसने उसको सहारा दिया, उसे हर तालीम दी तलवार चलाने की और साथ ही सारे जंगी हथियारों को चलाने की। और अब तो आर्टमीशिया एक आम लड़की से एक शानदार योद्धा बन चुकी थी। ये दूत वही फारस का दूत था जो कि लियोनाइडस के पास में जर्क्सीज के लिए धरती और पानी का सौदा लेकर आया था। आर्टमीशिया अपनी कला, अपने ज्ञान में इतनी अव्वल थी कि उसके सामने कोई भी योद्धा नहीं टिक पाता था, और यहाँ तक कि उसके हाथों ने कई सारे राजाओं की मुंडियां उड़ाकर डारियस को पेश करा। और यही रीजन था कि डारियस के कबीले में आर्टमीशिया की काफी ऊपर इज्जत थी। जिसके बाद में कहानी शिफ्ट होती है प्रेजेंट टाइम में, और ये वो वक्त होता है जिस वक्त नर्क के द्वार पर खड़े लियोनाइडस और उसके 300 साथी समुद्र में फारस की फौज को स्पार्टा आते देख रहे होते हैं। ये वही सीन था जो कि इसके फर्स्ट पार्ट में हमने देखा था। यहाँ पर ज़्यूस जो कि स्पार्टन्स पर मेहरबान था, उन्होंने पारसियों के सारे जहाजों को नेस्तनाबूद कर दिया। लेकिन इसके पीछे सिर्फ ज़्यूस ही नहीं था, क्योंकि उस वक्त समुद्र की लहरों को चीरता हुआ थेमिस्टोक्लीज भी फारसियों के सामने एक पहाड़ बनकर खड़ा था। वो जानता था कि फारसियों के जहाज सामने से ज्यादा मजबूत है मगर बीच में से नहीं, इसीलिए उसने एक ऐसी स्ट्रेटजी बनाई कि घूम कर जाकर उसने उनके जहाज के बीच में वार किया और उनके सारे जहाजों को तिनका तिनका करके समुद्र में डुबा दिया। इन कुछ ही एथेनियंस ने इतने सारे फारसियों का मनोबल तोड़कर रख दिया था। इन सभी को लीड कर रही थी आर्टमीशिया। वो ये बात तो जान गई थी कि सामने जो खड़ा है यानी कि थेमिस्टोक्लीज, ये वही शख्स था जिसने कि मेरे राजा डारियस के सीने में तीर उतारा था। वो दुश्मन तो था ही, साथ ही साथ वो एक काबिल सरदार भी था। इसलिए आर्टमीशिया उसके सामने एक सौदा पेश करती है और उसे अपने जहाज पर बुलाती है और फिर कहती है कि तुम्हारी ये मुट्ठी भर फौज हमारे लाखों की फौज के सामने कुछ नहीं, यानी कि तुम्हारे हर एक सैनिक को मेरे हजार सैनिक मारने पड़ेंगे और तुम्हारे सिर्फ एक जहाज को मेरे कई सैकड़ों जहाज डुबाने पड़ेंगे, तब जाकर मुकाबला बराबरी का होगा, जो कि सिर्फ तुम्हारे सपनों में पॉसिबल है।
मैं इस जंग का रुख पलट के रख सकती हूँ अगर तुम मेरे साथ हो जाओ। थेमिस्टोक्लीज को रिझाने के लिए आर्टमीशिया अपना जिस्म तक उसे दे देती है। यहाँ पर इनके बीच में एक इंटीमेट सीन भी होता है और जब वो उससे कहती है कि तुम चाहो तो रोज ऐसी रात मेरे साथ बिता सकते हो, मगर थेमिस्टोक्लीज अपने देश अपने लोगों के लिए वफादार था और वो ऐसा करने से मना कर देता है, जिस पर गुस्से में आकर आर्टमीशिया लोगों से कहती है कि इस कचरे को बाहर फेंक दो और अब इन्हें मैं दिखाऊंगी कि जंग किसे कहते हैं। जिसके बाद में शुरुआत होती है अगले दिन की और यहाँ पर आर्टमीशिया ने अपना एक ऐसा जहाज इस जंग में उतारा होता है जिसके अंदर टार भरा होता है। ये टार एक गाढ़ा तेल होता है काले कलर का, जो कि वो उनके जहाजों के इर्द गिर्द पूरी जगह फैला देती है और फिर बुलाती है अपनी खास टुकड़ी को। ये वो टुकड़ी थी जो कि आर्टमीशिया के लिए मरने तक को तैयार थी, जहां पर इनका एक सैनिक सीधा चलते हुए थेमिस्टोक्लीज के जहाज तक पहुंच जाता है और वहीं दूर खड़ी आर्टमीशिया अपने तीर कमान की मदद से उसके पीठ पर बड़ी टोकरी को एक खींच के तीर मारती है, जिससे वहां पर एक जोरदार का ब्लास्ट होता है और थेमिस्टोक्लीज के साथ साथ उसका पूरा जहाज भी पानी के अंदर तिनकों की तरह बिखर जाता है। इतने बड़े हमले के बाद तो एथीनियंस अपने आप को संभाल तक नहीं पाते हैं और वहीं पर पानी की कुछ जीव उनको आकर खाने की कोशिश करते हैं, मगर ये तो सिर्फ थेमिस्टोक्लीज का एक बुरा सपना था। मगर जब उसने आंखें खोलकर देखा तो उसकी सेना के कई लोग जान से मारे गए थे। अब जहां एक तरफ तो पानी में थेमिस्टोक्लीज आर्टमीशिया को चुनौती दे रहा था, वहीं पर दूसरी तरफ नर्क के द्वार पर लियोनाइडस सीधा जर्क्सीज को चुनौती दे रहा था। मगर लाखों के सामने 300 की फौज कहां तक टिक पाती और जर्क्सीज ये जंग जीत जाता है। वहां पर वो हेफियाल्टिस को बुलाकर कहता है कि जाकर थेमिस्टोक्लीज को बता दो कि यूनान को अब मेरे कदमों तले कुचलने से कोई नहीं बचा सकता। जिसके बाद में हेफियाल्टिस सीधा जाकर थेमिस्टोक्लीज से मिलता है और कहता है कि मेरे मेहरबान राजा जर्क्सीज ने मुझे तुमसे मुलाकात करने के लिए भेजा है, उनकी फौज के सामने तुम नहीं टिक पाओगे। तो थेमिस्टोक्लीज कहता है कि तू वही गद्दार है ना कुबड़े, जिसने कि लियोनाइडस को हराने के लिए सीधा जर्क्सीज से हाथ मिला लिया, एक बार भी अपने लोगों, अपने देश और अपनी मिट्टी के बारे में नहीं सोचा। मैं चाहूं तो तुझे अभी खत्म कर सकता हूं, मगर मैं तुझे खत्म करूंगा नहीं। जाकर बता दे जर्क्सीज तेरे मेहरबान राजा को कि हम आ रहे हैं। उसकी उल्टी गिनती शुरू, आता माझी सटकली। हालांकि यहाँ पर थेमिस्टोक्लीज के दिल और मन में गुस्सा तो जरूर था, मगर जंग जीतने के लिए सैनिकों की भी जरूरत होती है, इसलिए उसके पास कम सैनिक थे तो वो मदद मांगने के लिए सीधा गॉर्गो के पास जाता है और कहता है कि मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत है। 300 स्पार्टन्स जिसने की जर्क्सीज के खिलाफ जंग लड़ी, वो सिर्फ जंगी योद्धा ही नहीं बल्कि एक शहीद थे और हम उन शहीदों की कुर्बानी जाया नहीं जाने दे सकते, इसलिए मैं चाहता हूं कि तुम मेरी मदद करो, मुझे अपनी सेना दो, जितनी हो सकते हैं उतने जहाज दो, मैं जाकर जर्क्सीज से इन सब का बदला लूंगा और यूनान को जीत दिलवाऊंगा। मगर गौरगो जिसने अभी अपने पति को खोया था, वो उसकी मदद करने से साफ मना कर देती है और कहती है कि हमने तुम्हारी हर वक्त मदद करी, अपने पति को खोया, अपने राजा को खोया, अब क्या जंग लड़ने के लिए यहाँ के बच्चों को तलवारें पकड़वा दूं मैं तुम्हारे लिए? अपनी खैरियत चाहते हो तो यहाँ से चले जाओ। थेमिस्टोक्लीज उससे मांगना तो बहुत कुछ चाहता था, मगर वो रानी को कुछ कह नहीं पाता और वहीं पर वो लियोनाइडस की उस तलवार को रख देता है जिसने कि जर्क्सीज के खिलाफ एक शानदार जंग लड़ी थी और जाते वक्त सिर्फ इतना कह के जाता है कि रानी इंतकाम लो अपने बदले का। मीनवाइल हम जर्क्सीज को देख पाते हैं जो कि अब एथेंस को पूरी तरीके से राख करके मस्त केएफसी का चिकन खा रहा होता है। उसी वक्त वहां पर हेफियाल्टिस पहुंच जाता है और बताता है कि एथेनियंस, जिसे कि आपकी ताकत से डरना चाहिए, वो तो बिल्कुल नहीं डरे और बल्कि उल्टा आपके खिलाफ एक बड़ी जंग के लिए तैयार हैं। ये सुनकर आर्टमीशिया कहती है कि मैंने तो खुद उसे जान से मारा था, आखिर वो बचा कैसे? मैं उसे जिंदा नहीं छोड़ूंगी और अगली जंग जो कि सैलमन की खाड़ी में होने वाली है उसे मौत के घाट उतार दूंगी। तो जर्क्सीज कहता है कि इस बात में कितनी सच्चाई है और कितना झूठ, इसके लिए हमें अपने लोगों को वहां पर भिजवा कर ये सब कुछ पता करवाना पड़ेगा। लेकिन आर्टमीशिया कहती है कि राजा हमारे पास इतना टाइम नहीं है और वैसे भी जंग के सारे डिसीजन तो मैं लेती हूँ, तो मुझे तुमसे पूछने की कोई जरूरत नहीं है। इस बात पर तो जर्क्सीज को गुस्सा आ जाता है और वो उसे खींच के चांटा दे देता है, जिस पर तो आर्टमीशिया को और ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वो कहती है कि सिर्फ मेरी हिफाजत में बैठकर जंग के मजे लो राजा, ये जंग तो मैं जीत कर रहूंगी। जिसके बाद आता है इस कहानी का one of the best scene, जहां पर थेमिस्टोक्लीस की सिर्फ छह जहाज अपने चंद सैनिकों के साथ में लाखों की फौज से लड़ने के लिए निकल पड़ते हैं, बिना डरे कि वो हमें जान से मार देंगे या नहीं, बिना कुछ सोचे कि हम ये जंग जीत पाएंगे या नहीं। फिर भी उनका जज्बा काबिले तारीफ था। उसके बाद तो दोनों ही टीमों के बीच में धमाधम फाइट हो जाती है, जहां थेमिस्टोक्लीज अपने जहाज में रखे घोड़े को निकालकर हर एक को अपने भाले और तलवार से चीर कर आधा आधा कर रहा होता है। उसके बाद में उसके सामने आती है खुद आर्टमीशिया और फिर इन दोनों के बीच में एक बहुत ही शानदार तलवारबाजी में दिखाई जाती है। ये वो आर्टमीशिया थी जिसने की तलवारबाजी की तालीम ली थी खुद फारस के दूत से, और एक लंबी चलने वाली फाइट के बाद में हम देख पाते हैं कि थेमिस्टोक्लीज ने अपने तलवार की दम पर आर्टमीशिया को जान से मार दिया होता है, मगर फिर भी उनकी टीम के आगे थेमिस्टोक्लीज की टीम हारती नजर आती है। और यहीं पर सबसे बड़ा गेम चेंजिंग सीन आता है, जहां पर हम गॉर्गो और उसके हजारों सिपाहियों को देख पाते हैं जो कि अब फारसियों के खिलाफ खड़े थे। और इसी तगड़े सस्पेंस के साथ में ये शानदार कहानी भी यहीं पर खत्म होती है। वेल, इस लड़ाई का एंड में क्या होता है उसके लिए इसका थर्ड पार्ट भी आना चाहिए था, लेकिन इस वक्त भी इसका थर्ड पार्ट नहीं आया। इस मूवी का फर्स्ट पार्ट सन 2006 में आया था और इसका ये सेकंड पार्ट सन 2014 में, और अभी चल रहा है 2021, जो कि ऑलमोस्ट खत्म होने वाला है। सो गाइस, जितना बेसब्री से आपको इसके थर्ड पार्ट का इंतजार है उतनी ही बेसब्री से मुझे भी, क्योंकि ऐसी शानदार दिल दहला देने वाली कहानियां बहुत ही कम देखने को मिलती है। एंड I hope कि मेरी आवाज ने आपको इस कहानी के हर एक जर्रे जर्रे, हर एक लम्हे को आपके दिल में जिंदा किया होगा। तो अगर आपको मेरी ये मेहनत, मेरी एफर्ट्स पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा और अगर पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। इसके बाद मैं अब अपने चैनल पर एक और शानदार सीरीज को लेकर आने वाला हूं, सो तब तक के लिए keep watching and stay safe. मिलते हैं अगले वीडियो में।